अभी जैसे कंट्रोवर्सी चल रही है Kiccha Sudeep सर और Ajay Devgn सर के बीच में, जैसे एक बात आ गई है Hindi को लेकर, Ajay Devgn सर का Hindi को प्रमोट करना और अपने ट्वीट में ये लिख देना कि Hindi National Language थी, है और रहेगी। और फिर इसके बाद जैसे उनके ऊपर ट्रोलिंग स्टार्ट होती है, इवन Twitter के ऊपर ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा था कल से ही कि Hindi is not our national language. Kiccha Sudeep sir के द्वारा अपनी रीजनल भाषा को प्रमोट करना और कहना कि पैन India मूवी बनाने के लिए जरूरी नहीं कि Hindi आनी जरूरी होती है, आपको कंटेंट अच्छा रखना होता है। तो वहां पर Kiccha Sudeep सर को काफी ज्यादा सपोर्ट किया जा रहा है। लेकिन Hindi जो लोग बोल रहे हैं उनके द्वारा ये कहना कि अगर मूवी Hindi में नहीं डब होती तो शायद वो पैन India मूवी नहीं बनती। खैर, ये लोगों के अपने अपने विचार हैं, अपनी अपनी भाषा को लेकर लोग बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं। और बात करें कि हमारे देश में जैसे एक National Language की बात आती है तो Hindi कोई National Language नहीं है और नहीं होनी भी चाहिए, क्योंकि हर इंसान जो यहाँ पर हमारे देश में है अपने कल्चर को जो फॉलो करता है, संविधान उसको आज़ादी देता है। और वैसे ही भारत के संविधान में आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है, जिसमें तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, इन सब भाषाओं को वहां पर मान्यता देते हुए कहा गया है कि वो भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी Hindi इंपॉर्टेंट है। तो हम नहीं होते कि ये कहने वाले कि Hindi एक National Language है। आप अगर देखते हैं तो दक्षिण भारत में काफी ज्यादा इस बात को लेकर विरोध हमें दिखता है कि वो Hindi नहीं बोलने देते, या फिर Hindi में कहीं लिखा होता है तो वहां पर उसके ऊपर वो ब्लैक पेंट कर देते हैं, क्योंकि वो उनका अपनी भाषा से काफी ज्यादा जुड़ाव है। जैसे थोपने की कोशिश की जाती है Hindi की तो वो पसंद नहीं आती। ऑब्वियसली किसको पसंद आएगी, क्योंकि उन्होंने अपनी भाषा को लेकर जैसे प्यार उन्होंने दिखा रखा है, तो वो कोई भी ऐसा नहीं पसंद करेगा कि उनकी भाषा को दबाया जाए। और भाषा एक ऐसा इशू है कि जब देश आजाद हुआ था तो भारत में जैसे राज्य बन रहे थे, तो राज्य जब बन रहे थे तो वहां पर एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासनिक सुविधा के अनुसार पर राज्य बने, इसका काफी ज्यादा वहां पर बहस चल रही थी। लेकिन आंध्र प्रदेश, श्री रामुलु पोट्टी श्री रामुलु जी, उनके नेतृत्व में आंध्र प्रदेश की स्थापना होती है। बावन दिन के अनशन के बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। वहां पर तेलुगु भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य बनता है आंध्र प्रदेश, भाषा के आधार पर। तो आप यहां पर देखिए कि भाषा से लोगों का कैसा कनेक्शन है, और ये हमारा गर्व होना चाहिए हमारे देश पे कि हमें इतनी डाइवर्सिटी, इतनी खूबसूरती हमें देखने को मिलती है, इतनी सुंदर सुंदर लैंग्वेज हमें देखने को मिलती है। ये बजाय कहने के Hindi एक National Language है, नहीं, हमें हर भाषा का समर्थन या फिर हम कहें हमें हर भाषा का प्यार से यार उनको अपनाना चाहिए। और मुझे तो बहुत ज्यादा खुशी मिलती है, मैं इस अपने भारत से आता हूं जहां पर इतनी सुंदर डाइवर्सिटी है यार, इतनी अनेकताओं में एकता हमें देखने को मिलती है, बहुत अच्छा लगता है। डिफरेंट डिफरेंट कल्चर होते हैं हमारे देश के अंदर और वो बड़े ही धूमधाम से मनाए जाते हैं। इतनी सुंदर लैंग्वेज हमारे देश में आती है। तो इस तरीके की जो ट्वीट मैंने देखा है, मुझे वास्तव में काफी बुरा लगा कि ये कहना कि Hindi is a national language, वो मतलब Hindi एक National Language थी, है और रहेगी, नहीं है। आप किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचा सकते हो, आप नहीं कह सकते कि Hindi एक नेशनल।
वहां पर दक्षिण भारत में भी उतनी ही इंपॉर्टेंट मतलब उनकी भाषा है जितनी Hindi हमारे यहाँ पर नॉर्थ India में जैसे बोली जाती है। आ, मुझे ये थोड़ा सा ट्वीट अटपटा सा लगा, मुझे नहीं ऐसा चीजें देखनी थी Kiccha Sudeep सर या फिर Ajay Devgn सर के बीच में से जैसे ये सोशल मीडिया के ऊपर कंट्रोवर्सी छाई हुई है। आपके क्या विचार हैं इनके ऊपर, तो प्लीज कमेंट में लिख देना। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।